हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे aadam naam ka matlab, उसकी राशि, उसका व्यक्तित्व और उसका शुभ अंक क्या होता है। aadam naam ka matlab, अधिकतर माता-पिता अपने बच्चे को आदम नाम देना चाहते हैं, लेकिन इससे पहले वो इसका मतलब जानने का प्रयास नहीं करते हैं। aadam naam ka matlab एक भविष्यद्वक्ताओं नाम काले होता है। आदम नाम रखने से आपका बच्चा भी इस नाम के मतलब की तरह व्यवहार करने लगता है। आपको बता दें कि शिशु को आदम नाम देकर आप उसके जीवन में सकारात्मक संभावनाओं को बढ़ा सकते हैं। जैसा कि हमने बताया कि आदम का अर्थ एक भविष्यद्वक्ताओं नाम काले होता है और इस अर्थ का प्रभाव आप आदम नाम के व्यक्ति के स्वभाव में भी देख सकते हैं। माना जाता है कि आदम नाम के व्यक्ति का स्वभाव में एक भविष्यद्वक्ताओं नाम काले होने की झलक हम साफ देख सकते हैं। अब हम जानते हैं आदम नाम के व्यक्ति की राशि क्या होती है। आदम नाम के व्यक्ति की राशि मेष होती है। मंगल ग्रह मेष राशि का स्वामी माना जाता है। मेष राशि का आराध्य देव भगवान श्री गणेश को माना जाता है। आदम नाम के लड़कों के जन्म का लेने का मौसम काफ़ी सुहावना होता है। इस जाति के आदम नाम के लड़के भविष्य में ज्वर, खून की अशुद्धियों के रोगों, पायरिया, सिर दर्द, अनिद्रा और गुस्सैल स्वभाव के कारण परेशान हो सकते हैं। सेरेब्रम, सेरेबेलम, मस्तिष्क के भाग, ऊपरी जबड़े, पीयूष ग्रंथि, मस्तिष्क में पाई जाने वाली ग्रंथि, चेहरे की हड्डियों की समस्याओं आदि से ये आदम नाम के लड़के आसानी से ग्रस्त हो जाते हैं। इस राशि के आदम नाम के लड़कों का पाचन तंत्र भली प्रकार से काम नहीं कर पाता। अब हम जानेंगे आदम नाम के व्यक्ति का शुभ अंक क्या होता है। आदम नाम के व्यक्ति का शुभ अंक नौ होता है और ये मंगल ग्रह के अधीन होते हैं। नौ लकी नंबर वाले लोग दिमागी तौर पर स्वस्थ होते हैं और उनमें मुसीबतों से लड़ने का जुनून होता है। आदम नाम के लोग सफलता के लिए हर संभव कोशिश करते हैं, भले ही इन्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़े, लेकिन ये कभी पीछे नहीं हटते। नौ अंक वाले लोग डरते नहीं हैं, जिस कारण कभी-कभी उन्हें मुसीबतों का सामना करना पड़ जाता है। आदम नाम के व्यक्ति में लीडर बनने के गुण होते हैं। इस अंक वाले लोग दोस्ती और दुश्मनी दोनों ही पूरी शिद्दत के साथ निभाते हैं। अब हम जानेंगे आदम नाम के व्यक्ति का व्यक्तित्व कैसा होता है। आदम नाम के व्यक्ति का व्यक्तित्व, जिन लड़कों का नाम आदम होता है वे मेष राशि वाले होते हैं। इनमें अद्भुत साहस व महत्वाकांक्षा होती है। ये काफ़ी जिज्ञासु होते हैं और खुद में विश्वास रखते हैं। आदम नाम के लोग किसी भी विपत्ति से डरते नहीं हैं। ये लोग कोई भी नया काम शुरू करने में सबसे आगे रहते हैं। इन्हें चुनौतियों का सामना करना पसंद होता है। आदम नाम के व्यक्ति कभी भी ऊर्जा की कमी नहीं होती। इस राशि वाले लोग जल्दी जिद पकड़ लेते हैं और ये बहुत ज़िद्दी होते हैं और इनमें काफ़ी अभिमान भी होता है। ये लोग अपने करियर और पैसों के मामले में किसी तरह का समझौता नहीं करते हैं। इसी के साथ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।